तो दोस्तों एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है Sports Tak में। और akaay kohli, जी हाँ, इस नाम की काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है। कल जब ये न्यूज़ ब्रेक हुई कि Virat Kohli और Anushka Sharma are blessed with a baby boy और उन्होंने उनका नाम अकाय रखा है। बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि अकाय का मतलब क्या होता है। हमने आपके लिए एक वीडियो भी किया था जहां पे हमने आपको बताया था कि अकाय का मतलब क्या होता है। अलग-अलग तरह से जो है लोग बता रहे हैं क्या मतलब होता है। कहीं लिखा जा रहा है कि इसका मतलब हिंदी शब्द काया से डिराइव करके आया है और उसका मतलब होता है बॉडी, यानी कि अकाय मतलब something which is more than a physical body. और टर्किश का भी मतलब है शाइनिंग मून, और कुछ लोग कह रहे हैं संस्कृत का भी मतलब निकल कर आता है, लॉर्ड शिवा को भी शायद इसी नाम से कहीं जाना जाता है। बहुत सारे अलग-अलग मतलब निकाल कर आ रहे हैं। अ, सवाल भी उठाए जा रहे हैं कि क्या, क्योंकि बीच में आया था कि विराट की एक फोटो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है और वो लंदन में दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इसकी पुष्टि नहीं हुई है कि वो लंदन में है नहीं है, ऑफिशियल कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन कहा यही जा रहा है कि the baby was born in London. और एक पोस्ट आप पीछे देख सकते हैं, ये जो कि कल हमने आपको बताया था कि विराट और अनुष्का दोनों ने ये पोस्ट शेयर किया था, giving their fans and everybody the good news कि that they are blessed with a baby boy. और इसमें उन्होंने ये लिखा था कि baby was born on the fifteenth of February, यानी कि पंद्रह तारीख को, अ, बेटे का जन्म हुआ था जिसका नाम उन्होंने अकाय रखा है। अब सवाल ये भी है, जिसे कि मैंने कहा कि रिपोर्ट्स ये भी आ रही हैं कि विराट और अनुष्का जो है लंदन में है और बच्चे का जन्म जो है लंदन में हुआ है, हालांकि इसकी कोई कंफर्मेशन नहीं है। तो सवाल ये भी है कि क्या बच्चे की Citizenship को लेकर कि क्या वो एक ब्रिट सिटीजन होगा। उसके बाद अकाय के नाम के काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे ऑलरेडी पेजेस बन चुके हैं और उनके प्रोफाइल्स बन चुके हैं। आप मेरे साथ देख सकते हैं, मैं आपको दिखा, यहाँ पे दिखाना चाहूंगी before we go to the citizenship aspect of it. आप ये देख सकते हैं किस तरह से इतने सारे प्रोफाइल्स और पेजेस अकाय kohli के नाम से ऑलरेडी बन चुके हैं। ये Instagram पर है। अगर मैं एक्स अकाउंट पे जाऊं तो वहां पर भी akaay kohli को देखा जाए तो बहुत सारा जो है आपको अकाउंट प्रोफाइल दिखाई देगा। akaay kohli जो है काफी ज्यादा ट्रेंड कर रहा है, लोग जो है हैशटैग akaay kohli करके कर रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं और पेजेस बना रहे हैं, प्रोफाइल्स बना रहे हैं। और आपको याद होगा कि जब इन्होंने ये अनाउंसमेंट की थी विराट और अनुष्का ने about the second baby, within few hours, लगभग एक घंटे के अंदर अंदर उनके उस पोस्ट को Millions and millions of views मिले थे, जो कि बहुत ज़्यादा हैं within a span of one hour. अब Citizenship को लेकर अगर बात की जाए तो क्या Akaay kohli यानी विराट के नए न्यू बॉर्न बेबी बॉय जो हैं वो ब्रिट सिटीजन हैं या नहीं, इस पर भी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है, लोग जानना चाह रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है, लोग रिसर्च कर रहे हैं कि क्या will he be considered as an Indian, will he be considered as a Brit citizen. तो आइए देखते हैं इसमें क्या कुछ निकल कर आया है। सबसे पहले तो आपको बता दें, जिसे अब देख सकते हैं Virat Anushka, जैसे मैंने आपको कहा कि वो लंदन में कहा जा रहा है, रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि वो लंदन में थे और बेबी का जो जन्म है लंदन में हुआ। इसके बाद Akaay जो है पंद्रह तारीख को उनका जन्म हुआ था, he was born on the fifteenth of February twenty twenty four. इसके अलावा क्वेरीज जो है उनके ब्रिटिश Citizenship को लेकर आ रही है, सवाल जैसे मैंने कहा उठाए जा रहे हैं whether he is a Brit citizen और whether he is an Indian citizen. और आगे बताते हैं ब्रिटिश सिटीजन किस तरह बनते हैं। One of the two parents has to have a UK citizenship, यानी कि दोनों पेरेंट्स, माता या पिता में से किसी एक के पास यूके Citizenship होना अनिवार्य है, होना चाहिए। फॉर्म ऑफ सेटल्ड स्टेटस, आपका सेटल्ड स्टेटस वहां पर क्या है, such as indefinite leave to remain, यानी आईएलटी आपका, आपको अप्रूव किया गया है, आईएलटी मिला है at the time of the birth, बच्चे के बर्थ के वक्त। इसके अलावा अगर आप देखें, जैसे मैंने कहा इंडेफिनिट लीव टू रिमेन, अगर ये स्टेटस आपको मिलता है तो उसके हिसाब से जो है बच्चे की Citizenship मिलती है। इसके नेक्स्ट अगर स्लाइड देखें तो उसमें आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर आईएलआर, जैसे इंडेफिनिट स्टेटस जो मैंने कहा, apply for ILR after staying in UK for five years, तो आपको उस आईएलआर के लिए अप्लाई करना होता है, लेकिन उससे पहले आपको पाँच साल यूके में बिताना होता है, उसके बाद ही जाके आपको ये स्टेटस मिलता है और Citizenship ग्रांट की जाती है। इन बिटवीन अगर Uh, uh, the baby is born, then the baby will also have to spend that uh, amount of time. If married to British citizen, can get citizenship after three years. अगर शादी ब्रिटिश सिटीजन से हुई है तब आपको Citizenship मिल सकती है तीन साल बाद। तो इन तीनों केसेस में आप देखिए आ, कि यहाँ पर अप्लाई नहीं करता है इस सिचुएशन में, तो हम आ, ये कह सकते हैं कि अभी फिलहाल जो है it is right to say that Akaay Kohli is not a Brit citizen, वो ब्रिट सिटीजन नहीं है, इंग्लैंड के सिटीजन नहीं कहलाए जाएंगे। और दो चीज़ें हैं इसको लेकर सवाल उठ रहे थे और उनके प्रोफाइल्स काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं। अगर आपके हाथ में फ़ोन है तो आप देख सकते हैं, the moment you type Akaay Kohli, तो बहुत सारे प्रोफाइल्स पॉपअप हो जाएंगे और ट्रेंड कर रहा है उनका नाम, तो और उनके नाम के मतलब को लेकर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठाए जा रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, आप, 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 आपको अगर आपको पता है Akaay का मतलब तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाके बताइएगा। अभी के लिए बस इतना ही, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी।